तो अगर आप इंडियन एक्सचेंज पे ट्रेड कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि यहाँ पर आपको मालूम होना चाहिए कि क्या आपका फंड सेफ है या नहीं। कॉइनडेस्क की एक आर्टिकल हमें देखने को मिली है जहां पे मालूम चला है, तो यहाँ पर इस आर्टिकल को आप देख सकते हो।
Crypto exchange are in survival mode, cutting costs wherever possible in renegotiating partner contract, suspending employee pay hikes, conducting layoff. मतलब अपने खर्चे को काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे कटौती कर रही है। जो एक्सपेंड होती है, जो अलग-अलग टाइप के खर्च होते हैं, चाहे वो एम्प्लॉय को लेकर हो, चाहे वो ब्रांडिंग को लेकर हो, चाहे वो मार्केटिंग को लेकर हो, उन सब में काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे कटौती कर रही है। ये तभी होता है जब एक्सचेंज अपने एक सर्वाइवल मोड पे यहाँ पे गुजरती है, एक जब एक्सचेंज एक दिवालिया पोजीशन पे भी यहाँ पे गुजरती है। तो यहाँ पे देख सकते हो, CoinDesk spoke to employees and senior executive at six prominent Indian crypto platform. CoinDCX है, कॉइन स्विच है, wazirx है, बायू कॉइन है, जेबपे है, जियोटेस है। आज के टाइम पे अगर हम यहाँ पे बात करें तो आपको पता है wazirx में क्या सिचुएशन चल रही है। wazirx के जो सीईओ है निशाचल शेट्टी, वो अभी फिलहाल wazirx में कोई भी उसका ध्यान नहीं है, वो अब दुबई शिफ्ट हो चुका है और किसी और प्रोजेक्ट पे वहाँ पे ध्यान दे रहे हैं। अब यहाँ पर बात करें बायू कॉइन के, जेपे पे, जियोटेस पे, bitbns पे, तो लोग वैसे भी इतना ज़्यादा बिलीव इन सब एक्सचेंज पे नहीं करते हैं। आए दिन आपको जेपे के बारे में आपको खबर देखने को मिलेगी कि कई सारे लोगों के अमाउंट वहाँ पे अटके हुए हैं, विड्रॉल यहाँ पे नहीं दे रहे। जियोटेस का भी यहाँ पर लगभग लमसम यही हाल है। bitbns के बारे में बात करें तो इसमें काफ़ी ज़्यादा विड्रॉल फीस है। खुद यहाँ पे wazirx में भी काफ़ी ज़्यादा विड्रॉल फीस हो चुकी है। तो यहाँ पर टोटल अगर हम यहाँ पर बात करें तो एक इंडियन एक्सचेंज का काफ़ी बुरा दिन यहाँ पे चल रहा है और ये बुरा दिन तभी शुरू हो चुका था जब 1 फरवरी 2022 से 30% का टैक्स, 1% का टीडीएस यहाँ पर लाया गया। तो अगर आप इंडियन एक्सचेंज पर ट्रेड कर रहे हो और इन सब एक्सचेंजेस पे ट्रेड कर रहे हो, coindcx हटाकर coindcx अभी भी मार्केट में काफ़ी अच्छा सर्वाइव कर रही है। अभी उसके जो सीईओ है वो रिस्पॉन्सिबल है, हर तरफ से उनका एक दायित्व, एक तरह का रिस्पॉन्स हमें यहाँ पर देखने को मिलता है। बाकी आपको पता है कि wazirx और Binance के बीच में क्या कॉन्फ्लिक्ट यहाँ पे रही है। तो मेरा मानना है कि यहाँ पर जितने भी इंडियन एक्सचेंज है सबसे आप यहाँ पर अपने अमाउंट को रिमूव कर सकते हो, क्योंकि अगर ये एक्सचेंज मार्केट से गायब होते हैं तो आपको इसका कुछ भी पैसा नहीं मिलने वाला है। अगर आपकी होल्डिंग यहाँ पर होती है तो आप कितना भी एफआईआर करो, केस करो, बट यहाँ पर कुछ भी मामला निकलने वाला नहीं है। जैसा कि आपने एफटीएक्स का हाल यहाँ पर देखा था, तो सेम प्रोसीजर आपको इन एक्सचेंजेस पे भी देखने को मिल सकता है या फिर किसी एक एक्सचेंजेस पे भी देखने को मिल सकता है।
तो मेरा मानना है कि कॉइन डीसीएक्स को हटाकर किसी भी क्रिप्टो एक्सचेंज पे, INDIAN CRYPTO EXCHANGE पे बिलीव करना बेटर नहीं होगा। तो अब बेटर है कि आप अन्य प्लेटफॉर्म से अपने अमाउंट को यहाँ पे रिमूव करो और Binance या फिर जो बड़े एक्सचेंजेस है बाईबिट या फिर Gate.io, तो इन सब एक्सचेंजेस पे आप यहाँ पर ट्रेड कर सकते हो। तो यहाँ पर कॉइन डीसीएक्स का भी यहाँ पे आ, बात कॉइन डीसीएक्स की तरफ से भी बात किया गया है, जो कि कुछ चीज़ें समझ आ, सामने आई है। INDIAN CRYPTO EXCHANGE CoinDCX is weathering the storm by diversifying and banking on its recent series D funding of 135 million dollar. तो यहाँ पर कॉइन डीसीएक्स की तरफ से पूरे, पूरे प्लान यहाँ पर क्लियर है। तो कॉइन डीसीएक्स के अलावा मुझे किसी भी एक्सचेंज पे बिलीव नहीं है। तो अगर आप किसी एक्सचेंज पे, INDIAN CRYPTO EXCHANGE पर ट्रेड भी करना चाहते हो तो मैं मानता हूँ कॉइन डीसीएक्स यहाँ पर बेटर है। बाकी सारे crypto exchange, INDIAN CRYPTO EXCHANGE में आपको प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है। तो बेटर है कि आप इन एक्सचेंज से रिमूव हो जाओ।